तो आज का टॉपिक है ब्लड। हम आज ब्लड के बारे में पढ़ेंगे, ब्लड क्या होता है, उसकी कंपोजिशन क्या होती है, उसके क्या क्या फंक्शंस होते हैं, उसके बारे में देखेंगे। अभी पहले हम जान लेते हैं कि ब्लड क्या है। ब्लड एक टाइप का कनेक्टिव टिश्यू है। कनेक्टिव ही नहीं, स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है, क्योंकि इसका जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है, जो मैट्रिक्स होता है, वो फ्लूइड होता है। इसका जो मैट्रिक्स होता है वो कैसा होता है, फ्लूइड होता है, जिसका नाम हम प्लाज्मा देते हैं। मीन्स अगर हम बात करें, अगर सेल हैं तो सेल के बीच में जो यहाँ पर ग्राउंड सब्सटेंस है वो लिक्विड फॉर्म में है, जिसका नाम यहाँ पर क्या है, प्लाज्मा। और जो सेलुलर पोर्शन है, जो सेल्स होंगी, वो पोर्शन क्या बनाएगा, इसमें फॉर्म्ड एलिमेंट बनाएगा, वो अभी हम देखेंगे। तो अभी अगर हम बात करें तो ब्लड क्या है, एक स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है, और उसमें जो फ्लूइड मैट्रिक्स है उसका नाम क्या है, प्लाज्मा। और सेल जितने भी होंगे, सेल और प्लेटलेट को इकट्ठा मिला के हम क्या बोलेंगे, फॉर्म्ड एलिमेंट बोलेंगे। मैंने प्लेटलेट को अलग से क्यों बोला, सो मैंने ब्लड सेल में क्यों नहीं बोला, क्योंकि प्लेटलेट एक्चुअली ट्रू सेल नहीं है, वो एक बड़ी सेल के फ्रेगमेंट हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी प्लाज्मा जो है वो कितना पार्ट है ब्लड का, यानी ब्लड में मेनली दो पार्ट हैं, एक प्लाज्मा और दूसरा क्या है आपका फॉर्म्ड एलिमेंट। तो प्लाज्मा कितना होता है टोटल ब्लड का, 55%, और जो आपका फॉर्म्ड एलिमेंट होता है वो कितना होता है, 45%। ये अब हम प्लाज्मा की बात करेंगे, उससे पहले हम फॉर्म्ड एलिमेंट में देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आती हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट में हमारे ब्लड सेल्स आते हैं और ब्लड प्लेटलेट आते हैं, और ब्लड सेल में हमारे आरबीसी और ल्यूकोसाइट। आरबीसी को इरेथ्रोसाइट भी कहते हैं। इरेथ्रोसाइट इसलिए कहते हैं because they have an special pigment that is called haemoglobin. Blood cells के बारे में हमें डिटेल पढ़ना है, नेक्स्ट क्लास में मैं ब्लड सेल्स के बारे में ही बताऊंगा। ल्यूकोसाइट, जिसे जिन्हें हम डब्ल्यूबीसी भी कहते हैं, वाइट ब्लड सेल, ये दो टाइप के होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट एंड एग्रेन्युलोसाइट। ग्रेन्युलोसाइट को हम ग्रेन्युलर ल्यूकोसाइट भी कहते हैं because they have granules, coarse granule in their cytoplasm. Agranulocyte में वो जो कोर्स ग्रेन्यूल है वो क्लियरली विजिबल नहीं होते, इसीलिए इनको एग्रेन्युलोसाइट या फिर एग्रेन्युलर ल्यूकोसाइट कहते हैं। ग्रेन्युलोसाइट में टाइप होते हैं neutrophil, basophil and eosinophil. Agranulocyte में जो टाइप होते हैं वो मोनोसाइट एंड लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट दो प्रकार के होते हैं, B lymphocyte and T lymphocyte. और फॉर्म्ड एलिमेंट में जो सेकंड पार्ट है वो ब्लड प्लेटलेट है। ब्लड प्लेटलेट ये ट्रू सेल्स नहीं होती, इनको थ्रोम्बोसाइट भी कहा जाता है। एक्चुअली ये सेल के फ्रेगमेंट हैं। तो अगली क्लास में जब मैं पढ़ाऊंगा आपको फॉर्म एलिमेंट के बारे में ही पढ़ाऊँ, पढ़ाऊंगा। अभी हमें जो देखना है मेन प्लाज्मा के बारे में देखना है। तो प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा अपने आप में कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट होती है, तो प्लाज्मा का खुद का नाइन्टी से नाइन्टी टू परसेंट क्या होता है, वाटर होता है। इसका नाइन्टी से नाइन्टी टू परसेंट क्या होता है, इसका वाटर होता है। और इसमें आपका सेवन परसेंट आपके प्रोटीन होते हैं और बाकी रिमेन वन परसेंट जो होते हैं आपके नाइट्रोजीनियस वेस्ट, ठीक है, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। अभी हम आगे चलते हैं। सबसे पहले हमें जो देखना है ब्लड के बारे में और कुछ चीज़ें उसकी, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या हैं, वो क्या-क्या, कितना वॉल्यूम है टोटल ब्लड का हमारी बॉडी में, वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले जो हमारी बॉडी में जो टोटल ब्लड का वॉल्यूम होता है वो हमारे बॉडी वेट का आठ परसेंट है। कितना है? आठ परसेंट। एग्जाम्पल लीजिए, अगर किसी बंदे का वेट अराउंड कितना है, सौ किलो है, तो उसमें आठ किलो ब्लड होगा। आठ किलो नहीं बोलेंगे, आठ लीटर अराउंड बोलेंगे, यानी आठ परसेंट आएगा उसके टोटल वेट का, ठीक है। और टोटल ब्लड वॉल्यूम कितना हो सकता है एक बंदे के अंदर, फाइव टू सिक्स लीटर हो सकता है। और इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है, one point zero five zero से लेकर वन पॉइंट सिक्स ज़ीरो। विस्कोसिटी ये थोड़ा डेंस होता है एज कंपेयर टू वाटर। कितना डेंस होता है, four to five times dense रहता है किससे, वाटर से। पीएच इसका सेवन पॉइंट फोर रहता है, उससे थोड़ा plus minus zero point zero five. Actually क्या है कि हमारा ब्लड जो है वो एक बफर सॉल्यूशन है, वो अपने पीएच को मेंटेन करके रहता है। अगर उसके पीएच में कोई गिरावट हुई या बढ़ा तो अल्टीमेटली आपको कोई डिजीज़ कंडीशन है। तो पीएच कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर। आपसे अगर पूछा जाए कि हमारा ब्लड कैसा है, हमारा ब्लड बेसिक है और स्लाइटली बेसिक है और बफर सॉल्यूशन का बेटर एग्जाम्पल है। अगर आपसे पूछा जाए कि इनमें से कौन सा बफर सॉल्यूशन है और उनमें से एक ऑप्शन ब्लड है, तो आप ब्लड पे टिक लगाइएगा। अब हम क्या करेंगे कि हमारी, हमने अभी बताया कि जो ब्लड है, ब्लड में 55% क्या होता है, प्लाज्मा होता है, और उसका 45% क्या होता है, फॉर्म्ड एलिमेंट। अब जब हम मान लिया हमने एक टेस्ट ट्यूब ली और टेस्ट ट्यूब को में ब्लड को रखा, उसको सेंट्रीफ्यूज किया, तो जो जितने भी फॉर्म्ड एलिमेंट है वो नीचे बैठ जाएंगे और प्लाज्मा ऊपर आ जाएगा। ठीक है, देखिए ज़रा हमने अभी क्या किया कि हमने सेंट्रीफ्यूज किया टेस्ट ट्यूब में ब्लड को, और जो फॉर्म्ड एलिमेंट है वो नीचे बैठ गए और जो प्लाज्मा है वो क्या हो गया, ऊपर रह गया। तो जो नीचे जितना सॉलिड पार्ट बैठ गया है नीचे, ठीक है, जो कोगुलेट हो गया है, इसको हम बोलते हैं पीसीवी, पैक्ड सेल वॉल्यूम। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, ये 45% होता है। और ठीक है, तो हमने अभी आपको कैसे बताया कि जैसे मैंने पीछे बोला कि ब्लड में फिफ्टी फाइव परसेंट क्या होता है, प्लाज्मा होता है, और फोर्टी फाइव परसेंट क्या होता है, फॉर्म्ड एलिमेंट होते हैं। वो इस तरीके से पता लगाया। तो लिखा है if anticoagulate sample of the blood is allowed to stand, यानी कि आपने क्या करा कि आपने ब्लड को रख दिया एक टेस्ट ट्यूब में, तो उसमें सेल्स सेपरेट हो जाएंगी, नीचे बैठ जाएंगी और प्लाज्मा ऊपर आ जाएगा। ठीक है, तो प्लाज्मा वाला जो पोर्शन है वो 55% और 45% क्या है, सेल वाला पोर्शन है, फॉर्म्ड एलिमेंट वाला पोर्शन है। ठीक है, और वो कितना होता है आपका उसे ही हम क्या कहते हैं, पैक सेल वॉल्यूम कहते हैं, पीसीवी। आगे देखते हैं प्लाज्मा के बारे में थोड़ा सा डिटेल पढ़ लेते हैं। प्लाज्मा क्या है एक्चुअली, प्लाज्मा किस कलर का होता है, स्ट्रॉ कलर, जैसे भूसे का कलर होता है, ट्रांसपेरेंट रहता है, थोड़ा गाढ़ा रहता है, viscous, forming the matrix of blood. Blood का क्या बनाता है, मैट्रिक्स बनाता है। मैट्रिक्स क्या होता है, और मैंने आपकी आपको बताया सेलों के बीच में, दो सेलों के बीच में जो सब्सटेंस है जो सेलों को होल्ड करके रखेगा, सेल्स को होल्ड करके रखेगा, उसी को हम मैट्रिक्स कहते हैं। ठीक है, अब ये बात करते हैं कंपोजिशन ऑफ प्लाज्मा। ये भी मैं आपको मेंशन कर चुका हूँ कि व-, आ, कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होती है, और इसी तरीके से प्लाज्मा में भी नाइन्टी से नाइन्टी परसेंट क्या, नाइन्टी से नाइन्टी टू परसेंट क्या होता है, इसका वाटर होता है। बाकी seven to, uh, seven to eight percent या सिक्स टू एट परसेंट बोल सकते हैं, उसमें क्या पाए जाते हैं, प्रोटीन पाए जाते हैं। अब मेन मेन जो प्रोटीन पाए जाते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, फिब्रिनोजन, ग्लोब्यूलिन, एल्बुमिन, ये थ्री मेजर प्रोटीन है। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोटीन पाए जाते हैं। Fibrinogen is first clotting factor in the coagulation of blood, in the clotting of blood, जो हम डिस्कस करेंगे। आपको पता, बता देता हूँ आपको कि जो क्लोटिंग ऑफ ब्लड है उसमें तेरह फैक्टर रिक्वायर्ड होते हैं। जो पहला फैक्टर है वो फिब्रिनोजन है, जो कि हमारे प्लाज्मा में इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। जब भी आपको कोई इंजरी होती है तो ये फिब्रिनोजन कन्वर्ट हो जाता है, इसे एक्टिव कर दिया जाता है, किसमें बदल दिया जाता है, फिब्रिन में बदल दिया जाता है। अब हम बात करेंगे, सीधी सीधी बात ये है कि फिब्रिनोजन जो है एक क्लोटिंग फैक्टर है, फर्स्ट क्लोटिंग फैक्टर, जो कि किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, liver. Very very important question for your NEET exam कि आपसे पूछा जाएगा कि फिब्रिनोजन किसने प्रोड्यूस किया, लीवर ने। अब हम बात करते हैं ग्लोब्यूलिन। ग्लोब्यूलिन के बारे में भी पूछा जाता है। ग्लोब्यूलिन हमारी बॉडी में जो बनते हैं वो हमें डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करते हैं, हमारे बचाव के लिए बनते हैं, इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। ग्लोब्यूलिन तीन टाइप के होते हैं, alpha globulin, beta globulin and gamma globulin. तो मैंने अभी बताया ग्लोब्यूलिन का मेन काम क्या है, हमारा डिफेंस मैकेनिज्म, हमको डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करते हैं। और ये मेनली तीन टाइप के हैं, alpha, beta and gamma. Gamma वाले जो हैं actually they act as a antibodies. Gamma immunoglobulin किसकी तरह वर्क करेंगे, ना sorry, gamma globulin act as a immunoglobulin actually. अब हम बात करते हैं, लिखा है साफ साफ इन लोगों ने भी कि gamma globulins are the antibodies which function in the immune response of the body, हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करेंगे मेन। एल्बुमिन क्या है, एल्बुमिन जो है हमारी बॉडी में ऑस्मोटिक बैलेंस को मेंटेन करके रखेंगे कि कितना फ्लूइड का प्रेशर रहेगा, कितने आयन बैलेंस, आयनिक बैलेंस को मेंटेन करके रखेंगे। तो साफ साफ लिखा हुआ है they maintain osmotic pressure, pressure generated by the osmotic flow of water through the semi permeable membrane into the aqueous compartment contains solute at a higher concentration. सीधी सीधी बात, इसका सिंपल सा डेफिनेशन ये है कि वाटर के प्रेशर को या हमारी बॉडी में जितने भी आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन को मेंटेन करके कौन रखता है, आपका एल्बुमिन रखता है। और साथ में ही इसका जो एल्बुमिन का एक्शन इसलिए ज़रूरी है कि जिससे कि हमारी बॉडी में ब्लड का वॉल्यूम मेंटेन रहे।
और प्रेशर भी मेंटेन रहे। अब मिनरल कौन कौन से पाए जाते हैं हमारे प्लाज्मा के अंदर, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाता है कि कौन कौन से मिनरल पाए जाते हैं। ऐसे ही सलाइवा के लिए भी पाए, पूछा जाता है कि सलाइवा के अंदर कौन कौन से मिनरल पाए जाते हैं। तो हम पहले मिनरल की बात कर लेते हैं, किसके मिनरल की बात कर लेते हैं, प्लाज्मा के मिनरल की। तो प्लाज्मा में जो मिनरल मिल रहे हैं वो कौन कौन से मिल रहे हैं, sodium, calcium, magnesium, bicarbonate ion and chlorine ion. इसके अलावा प्लाज्मा में और भी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे glucose, amino acid, lipid are also present in the plasma. Always in the transit form, एक जगह से दूसरी जगह मूव करेंगे। आपको पता है कि जो इंटेस्टाइन से जो फूड एब्जॉर्ब होता है वो भी ब्लड के द्वारा ही ट्रांसपोर्ट किया जाता है डिफरेंट टिश्यू, डिफरेंट ऑर्गन्स को। और आपको पता है ब्लड ही रिसीव करता है ऑक्सीजन को, कहाँ से, एल्वियोलाई से, उसको ट्रांसपोर्ट करता है टारगेट टिश्यू तक, आपके ऑर्गन मतलब टिश्यू साइट पर पहुंचाएगा ऑक्सीजन को, और टिश्यू साइट से ऑक्सीजन को लेगा वापस कहाँ पहुंचाएगा, सी ओ टू को कहाँ पहुंचाएगा, एल्वियोलाई में। तो ब्लड के बहुत सारे काम हैं। एक तो क्या कर रहा है ये ओ टू और सी ओ टू को ट्रांसपोर्ट कर रहा है। दूसरा काम क्या कर रहा है कि ये फूड को ट्रांसपोर्ट कर रहा है। इट ऑल्सो ट्रांसपोर्ट हॉर्मोन्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या करेगा, ये ट्रांसपोर्ट करेगा। तो ये हमेशा जो फूड हो गया, हार्मोन हो गया, ठीक है, लिपिड हो गया, फैट हो गया, फूड हो गया, ये सारे के सारे हमेशा ट्रांजिट फॉर्म में रहेंगे ब्लड के अंदर। अगली बात अगर हम बात करें कि प्लाज्मा अगर उस ऐसा प्लाज्मा जिसमें क्लोटिंग फैक्टर ना हो उसे हम सीरम कहते हैं। ये नीट का फेमस क्वेश्चन है कि plasma without clotting factor, as it is लिखा आता है कि प्लाज्मा विदाउट क्लोटिंग फैक्टर क्या कहलाता है, तो आप सिंपल मेंशन करोगे क्या, सीरम। फिब्रिनोजन के अलावा प्लाज्मा में और भी क्लोटिंग फैक्टर मिलते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम कौन कौन से क्लोटिंग फैक्टर हैं, कितने क्लोटिंग फैक्टर होते हैं, वो नेक्स्ट क्लासेस में हम डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी, धन्यवाद।